sarada knitting channel में आप सभी का स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? ये लीजिए, आज हम उपस्थित हैं आपके सामने तीन चार साल के बच्चे की बनियान लेकर, इनर, ऊनी बनियान। बहुत बनाने में आसान और देखने में आप देख रहे हैं क्या बढ़िया दिख रही है। ना गले पर ना मुड्ढे पर कहीं पर भी बॉर्डर नहीं बनाया गया है। फंदे डाले हैं और सिर्फ उल्टा उल्टा बुना है दोनों तरफ से। और इतना आसान बनाने का तरीका है, हर कोई बिगनर फ्रेंडली डिज़ाइन है, हर कोई बना सकता है। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक का बटन दबाएं और चैनल को शेयर करें।
आइए अब हम देखते हैं कि ये बनियान हम इनर कैसे बनाएंगे। तो इसमें हमको कुछ बातें हमेशा ध्यान रखनी चाहिए कि मैं आपको बता रही हूँ कि ये माइक्रो ऊन से बना है, तो ये ऊन थोड़ी पतली है, मीडियम साइज़ की है। तो आप किस ऊन से बना रहे हैं, किस सलाई को यूज़ कर रहे हैं। मैंने नौ नंबर की सलाई ली है, नाइन नंबर नीडल है। आप अगर इतने ही फंदे दस नंबर की सलाई से बुन देंगे तो ये खूब छोटा हो जाएगा। आपको अगर सलाई का, ऊन का और कितनी सॉफ्टनेस चाहिए उसका ध्यान रखना पड़ता है। तो मेरे को ये इनर है इसलिए थोड़ा सॉफ्ट चाहिए, नौ नंबर की सलाई से मैं बुन रही हूँ। तब इसका जो अनुपात है वो यह है। अगर हम इसमें अभी सलाई बदल देंगे तो ये सारे अनुपात बदल जाते हैं। अगर ऊन मोटी हो जाएगी तब सारे अनुपात बदल जाएंगे, है ना। तो इसलिए थोड़ा सा ना ध्यान रखना पड़ता है, इसको थोड़ा समझना पड़ता है बुनाई की बात को। अब ये देखिए चौहत्तर स्टिचेस हैं, चौहत्तर फंदे हैं सिर्फ, है ना। और ये बुने गए हैं गार्टर स्टिच जिसको कहते हैं। दोनों तरफ से आप सीधा सीधा बुने या दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बुने, उसको गार्टर स्टिच कहते हैं। इसकी चौड़ाई आ गई लगभग ग्यारह इंच से भी थोड़ी सी एक्स्ट्रा हो रही है, है ना। तो ये थोड़ा बहुत तो पहनने में खुलता है, बढ़ता है। ये तो हो गई चौड़ाई की बात। तीन चार साल के बच्चे के लिए ये काफ़ी ठीक है। इनर बनियान है ना, तो टाइट ही पहनी जाएगी, बहुत लूज तो पहनी नहीं जाएगी ये। अब रही बात, मैंने इसमें थोड़ा सा आगे ये बुनाई डाल दी थी, ये तो कोई ऐसी खास बात नहीं है। आप, आप पूरा प्लेन बुन लीजिए। ये बुनाई का आपको डालना है, थोड़ा बहुत केबल का डिज़ाइन डालना है तो वो आपकी खुशी है, वरना ये आप प्लेन बुनिए। जैसे कि मैंने पीछे का पल्ला है, ये पूरा प्लेन बुना हुआ है। तो इस तरह से हमने दो पल्ले बुनकर तैयार कर लिए हैं। अब हम घटाने का काम करेंगे। ये बेहद ही आसान इनर है क्योंकि हमको इसमें कहीं पर भी बॉर्डर नहीं बुनेंगे हम, ना तो मुड्ढे में ना तो गले में। अब यहाँ तक हम आए, ये हमने लगभग हंड्रेड सौ सलाइयाँ बुनी हैं। ये जो धारियाँ होती हैं ना, रिजेस, ये लगभग पचास हमारी दिखाई दे रही हैं। तो इस बुनाई का ये भी फायदा रहता है कि गिनने में ना एकदम साइज ठीक रहता है, आगे पीछे का साइज एकदम ठीक आ जाता है। हम धारियां गिन लेते हैं, उससे हमको अंदाज पड़ जाता है। तो ये हमने सौ सलाई लगभग पचास धारी। ये हमने यहाँ पर डिज़ाइनर फंदे डाले थे, वो मैं बाद में अगर आपको देखने हैं डिज़ाइनर फंदे कैसे पड़े हैं तो आप वीडियो लास्ट तक देखिएगा, मैं लास्ट में ज़रूर डिज़ाइनर फंदे भी डालकर आपको दिखा दूंगी। वैसे हमारे बहुत सारे वीडियो हैं जहाँ पर हमने तरह तरह के फंदे डालने बताए हैं, आप उनको भी देख सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर फिलहाल सिर्फ मुड्ढा घटाने वाले हैं। मुड्ढा कैसे घटाएंगे, ये हमने उल्टे उल्टे से बुना है, तो हम ये उल्टा बुनते हुए ही सात फंदे, सेवन स्टिचेस घटाने वाले हैं। ये एक फंदा घटा, ये फिर दूसरा फंदा घटा, इस तरह से मैं सात फंदे घटाऊंगी, सेवन, तीन, ये मैंने सात फंदे, सेवन स्टिचेस घटा लिए। आप अगर एक दो फंदे ज़्यादा भी घटाना चाहते हैं, कम भी घटाना चाहते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। देखिए इतना कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता है कि ऐसे ही करना है, ऐसी कोई बात नहीं है। अब हम आगे के फंदों को पूरी सिलाई अभी हम उल्टी बुनेंगे। ये ये हमने दोनों तरफ से उल्टा उल्टा ही बुना है, तो इसको हम पूरा उल्टा ही बुन रहे हैं। बहुत सारे इनर के हमारे वीडियोस हैं, बहुत सुंदर हैं, आप उनको देख सकते हैं और थोड़ा सा अंदाज लगा लिया करिए। आपको एक साइज़ बड़ा करना है तो छः सात फंदे ज़्यादा डालने से थोड़ा थोड़ा साइज़ बढ़ता जाता है। तो इस तरह से आप थोड़ा सा लंबाई, थोड़ी सी चौड़ाई बढ़ानी होती है अगर साइज़ बढ़ाना है, या तो छोटा करना है तो इसी अनुपात में थोड़ा सा छोटा करके आप डिफरेंट साइज़ की बनियान या इनर, ऊनी बनियान बना सकते हैं। अब ये देखिए हम लास्ट में आ गए। अभी हमको ये सारे फंदे अभी बुनने हैं। इस सिलाई को हमने पूरा करा और अब हम जब इधर से आए तो फिर हमको यहाँ पर सात फंदे, सेवन स्टिचेस को हम घटाएंगे। इस तरह से हम ये दूसरी साइड का जो मुड्ढा है इसको घटाएंगे। इसके बाद अभी हमको थोड़ी सी सलाइयाँ और बुननी हैं, अभी हम गला नहीं घटाएंगे क्योंकि ये तो इनर है, बनियान है, तो हम आगे और पीछे दोनों में ही गला घटाने वाले हैं, इसलिए थोड़ा सा और बुनना है कि गला बहुत बड़ा ना हो जाए। तो ये मैं सात फंदे घटा रही हूँ यहाँ पर। सात फंदे, सेवन स्टिचेस हमारे घट गए। बस अभी मुझे उल्टा उल्टा ही बुनना है। ये मेरे टोटल सेवेंटी फोर, चौहत्तर फंदे थे और मैंने दो तरफ सात सात फंदे घटाए तो फोर्टीन, चौदह फंदे घट गए हैं। अब मेरे पास सिक्सटी, साठ फंदे बचे हैं जिनमें मुझे कुछ सलाइयाँ अभी और बुननी हैं। मिलते हैं फिर थोड़ी सी सलाइयाँ बुनने के बाद।
तो ये हमने फंदे घटाए, आपने देखा। फिर हमने ये लगभग 26-27 सलाइयाँ, ये जो धारियाँ हैं यहाँ पर, ये यहाँ तक तेरह धारी दिखाई दे रही हैं, ये एक और सलाई है, वो थोड़ा एक आध सलाई आगे पीछे हो जाती है, वो कोई बात नहीं है। अभी हम ये, अब हमको क्या करना है कि यहाँ पर हम दो पट्टियाँ निकालेंगे और बीच में गला घटाएंगे। तो इसके लिए हमने सोचा है कि सत्रह फंदे हम
पट्टी में रखेंगे।
तो आगे की हम बुनाई शुरू करते हैं। सत्रह फंदों को हम बुन लेंगे, सेवनटीन स्टिचेस को अभी हम बुनेंगे पहले, उसके बाद हम गला घटाएंगे। तो ये सेवनटीन स्टिचेस को हम बुन रहे हैं। ये पट्टी अगर आपको बड़ी करनी है तो आप दो चार फंदे ज़्यादा भी ले सकते हैं, कम करनी है तो कम भी कर सकते हैं। ये सब चीज़ें हमारे हाथ में होती हैं, हम जैसे चाहें उतना बड़ा छोटा कर सकते हैं, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। अब हम सीधा सीधे की तरफ ऊन ले गए और इन फंदों को अब हम बंद कर रहे हैं। ये जो हमारे गले के फंदे हैं, ये अब हम गला घटा रहे हैं, आप ऐसा कह सकते हैं। तो बीच के ये फंदों को हम इस तरह से बंद करेंगे। आखिरी में सत्रह फंदे, सेवनटीन स्टिचेस हमको छोड़ने हैं। बीच के सारे फंदों को हम बंद कर रहे हैं। ये घटाते हुए हम आए हैं, यहाँ तक हमने घटाया। ये तो हमने बंद करे फंदे। ये हमारा सिक्सटीन, सोलह फंदे यहाँ हैं, एक ये वाला फंदा है जो हम बंद करते हुए आए हैं। अब हम आगे के इन सत्रह फंदों को उल्टा उल्टा बुनते हुए, ये भी आप छोटी बड़ी जैसी करना चाहें आप कर लीजिएगा। मैं आपको अभी दिखाती हूँ कि मैं कितनी बड़ी पट्टी बुनने वाली हूँ। आगे पीछे दोनों पल्ले एक समान बुनने वाली हूँ मैं। गला आसानी से घुस जाएगा उसमें और इनर वो आरामदायक रहती है। आप चाहें तो आगे का पल्ला, आगे का गला आप बड़ा भी रख सकते हैं और पीछे का गला थोड़ा छोटा कर सकते हैं, ये भी आपकी इच्छा के ऊपर है। तो इस तरह से ये हम बुनेंगे, अपनी पट्टी को हम बुन लेंगे। अब देखिए ये एक पट्टी हमने बुन ली, इसमें भी लगभग तेरह धारियां दिखाई दे रही हैं, थर्टीन रिजेस हैं ये, मतलब ट्वेंटी सिक्स रोज हमने बुन ली। तो अगर हम एक मोटा हिसाब समझें तो ये जो हमारा पूरा मुड्ढा है, ये लगभग पाँच इंच अभी दिख रहा है। पहनने पर ये थोड़ा खिंचता है, ये जो मुड्ढा होता है ना, ये ये भी थोड़ा लंबा हो जाता है, तो ये साढ़े पाँच इंच के करीब आराम से हो जाएगा। इसका ये आधा है, हमने आधे पर घटाया, ठीक है। तो ये बात हमने एक समझ ली। अब इसको हम दूसरे पल्ले में इन दोनों को जोड़ देंगे। तो ये दूसरा वाला, ये दूसरा वाला पल्ला हमारा रेडी है। इसके हमने दोनों ये बुन लिए हैं, दोनों पट्टियां। और अब हम इसको ये ध्यान रखते हैं कि ये हम दोनों की उल्टी साइड को मिलाएंगे। मतलब जब हम इसको बंद करेंगे, ये जैसे हमारा है, तो अब हम देख रहे हैं कि इस तरह से हमको ये बंद करना है। ये इस, इस वाले इन दोनों को हम अभी जोड़ने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए ये दोनों, ये उल्टी साइड है और ये भी उल्टी साइड है। तो जब ये जुड़ेगा, यहाँ पर उल्टा जुड़ेगा, जब इसको खोल दिया जाएगा तो ये सीधा हो जाएगा। तो अभी हम इसको जोड़ने वाले हैं, उसके बाद फिर हम इस पट्टी को बनाकर इसको जोड़ेंगे और बस ये हमारी सुंदर सी बनियान बनकर तैयार हो जाएगी। ये हमने दोनों पट्टियों को लिया और एक ऊन से तीसरी सिलाई लेंगे और इस तरह से हम इनको बंद करेंगे। अभी आप वीडियो देखिएगा, मुझे आपको डिज़ाइनर फंदे डालकर और दिखाना है। दोनों सिलाइयों में एक एक फंदे को लिया दोनों सिलाई के और इस तरह से बुन लिया इकट्ठा। उसके बाद अगले दो फंदों को लिया और इनको बुन लिया इस तरह से और फिर इसको इनके ऊपर से उतार दिया। एक बार फिर से देख लेते हैं। इसको लिया, पीछे वाली सिलाई से एक फंदे को लिया, दोनों को एक साथ बुना और इसको इसके ऊपर से उतार दिया। इस तरह से सारे फंदों को हम उतार देंगे और ये हमारी पट्टियां दोनों जो हैं वो जुड़ जाएंगी। इस तरह से ये हमारी आसानी से पट्टी जो है वो जुड़ जाएगी। लास्ट वाला आखिरी फंदों पर हम आ गए और इस तरह से हमने ये लिया और ये आखिरी बार हमने इसको बंद कर दिया। थोड़ी लंबी ऊन काटेंगे जिससे आसानी से हम उसको सिलते हुए छिपा सकें। अगर दूसरी ऊन भी यहीं पर है, दोनों को इसमें से निकाल दिया और दूसरी ऊन को भी अभी हमने काटा नहीं है, इसको भी हमने काट दिया। ये हमारी फाइनल हो गई। अब हमको यहाँ पर दोबारा ऊन जोड़नी है। ये जो हमारी दूसरी वाली पट्टी है इसमें हम ऊन जोड़कर और फिर उस तरह से ही उतनी ऊंचाई पर जाकर इसको हम जोड़ देंगे।
इतनी हम बुनेंगे और इसको हम सिल देंगे। अब यहाँ पर हम ऊन जोड़ेंगे और अपनी बुनाई शुरू करेंगे दूसरी पट्टी की। इसमें ये ध्यान रखना होता है कभी-कभी कि वो हम बुनना है हमें उल्टा, और अगर हम दूसरी तरफ हैं तो वहाँ एक लाइन गड़बड़ ना हो जाए, तो इस बुनाई का हमें ध्यान रखना है। ये थोड़ी सी ऊन हमने ज़्यादा छोड़ी है, इसको हम यहाँ सुई की मदद से छिपाएंगे और अपने हम इन पट्टी के फंदों को पहली वाली जो हमारी पट्टी है उसके बराबर अब बुन लेते हैं। अब देखिए ये हमारी बनियान बनकर तैयार है। अब इसके साइज़ में अगर आपको फेरबदल करना है, जैसे इसकी टोटल लंबाई लगभग 15 इंच से ज़्यादा है और जैसा कि मैंने आपको बताया ये पहनकर थोड़ी और लंबी होगी, और इसकी जो चौड़ाई है ये लगभग आई है 12 इंच के करीब, है ना, और ये खूब लूज़ बनी है। तो इस बात का हमें ध्यान रखना है कि ये तो लंबाई में भी बढ़ जाएगी थोड़ी सी और बहुत सॉफ्ट है। अब जैसा कि मैंने पहले कहा था कि मैं डिज़ाइनर फंदे आपको डालकर दिखाती हूँ, तो देखिए ये 3 ऊन कर ली हैं हमने। अब इन 3 ऊन को हमने लपेटा, नॉर्मल बाहर से अंदर की तरफ ले गए, और ये सिंगल ऊन से ये हम थोड़ी मोटी सिलाई पर डालेंगे। 9 नंबर पे बुनना है तो आप 7-6 नंबर पे डाल सकते हैं या दोहरी सिलाई करके डालते हैं। तो ये पहला फंदा हम नॉर्मल बुनते हैं, इस ऊन को हम अभी दबा लेंगे पीछे की तरफ, इस ऊन को हम पीछे दबा लेंगे जिससे ये अटकेगी नहीं। अब दूसरा फंदा अंदर से बाहर की तरफ लाकर इसको लपेटा और ऐसे ये हमारा दूसरा फंदा हुआ। 2 के जोड़े से ये फंदे पड़ेंगे। देखिए पहला बाहर की तरफ से अंदर ले गए, यहाँ सिलाई डाली और ये फंदा बनाया, और दूसरे के लिए अंदर से बाहर की तरफ लाए, ये खुला हुआ है, पीछे वाले के नीचे सिलाई डाली और फंदा बनाया। इस तरह से ये हमारे फंदे आ जाते हैं। एक बार फिर से देख लेते हैं। नॉर्मल फंदा अंदर से बाहर की तरफ ले गए और ये इस तरह से ये हमने बना दिया। ये डिज़ाइनर फंदे खूब अच्छे लगते हैं, आप इस तरह के फंदे कहीं भी डाल सकते हैं। जैसे देखिए कितनी सुंदर ये किनारी लग रही है। आशा है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और ये बच्चे की बनियान, 3-4 साल तक के बच्चे की बनियान आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बेहद आसान, कहीं पर कोई बॉर्डर नहीं है। कितनी सुंदर लग रही है ये। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक देखते रहिए sarada knitting channel के बेहतरीन बुनाई और क्रोशिया के वीडियोस। ये देखिए सिर भी आसानी से इसमें घुस जाएगा, सॉफ्ट है एकदम, बहुत ही कंफर्टेबल। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
देखते रहिए sarada knitting channel के बेहतरीन बुनाई और क्रोशिया के वीडियोस।